नमस्कार में साक्षी एमिनस दुजलाई में आउस भी दर्शकू कस स्वागत है देखते हैं आज की खास खबर सूखे नाले में गिरी बस तीन की मौत तीस घायर जबलपूर में 17 फरवरी को एक ददना खाथसा हुआ जहां शहर के बाहरी इलाके में रविवार तटके प्रयाग्रास से नाफपूर जा रही बस पूल तोड़कर नाले के सुखे हिस्से में गिर गई जिससे बस में सवार तीन लोगों की मौत हो गई है जबकि अन्या तीस लोग घायल है नगर पुलिस अधिक्षक कोशल सीह ने बताया कि करोडी नाले पर गुजर रही बस पूल तोड़कर नाले के सुखे हिस्से में गिर गई हाथसे में बस में सवार तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है जबकि तीस अन्या घायल हो गई उन्होंने बताया कि रात्मिक जाज से पता चला है कि चायलक ने वहान से नियंटरन खो देने के कारण बस पूल से नीचे गिर गई उन्होंने बताया कि हाथसे में मृतको के पहचान नागपूर महारश्ट निवासी मूरतलाल उम्रा 24 साल राहूल सें उम्रा 20 साल और चित्रपूट के निवासी रामूपाल उम्रा 22 साल के रूप में हुई है गायलों को इलाज के लिए जबलपूर के जिलास्त बतान में भर्टी कराया गया है उन्होंने पताया कि बस ब्राग राश से नागपूर जा रही थी सीहा ने पताया कि पुलिस मामला दर्ज कर विस्टू जाज कर रही है तो MNS News लाइक की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टूर से MNS हिंदिया आप डाउनलोड करें और हमारी न्यूस के अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्स्राइब कर रहे हैं बैले करने परने और ना भूल करने बादे